हेलो एवरीवन, मैं आकांक्षा सिंह आप सबका फिर से स्वागत करती हूँ हमारे पेगासस के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। फिर से लेकर आई हूँ मैं आप लोगों के लिए Current Affairs, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके हर एग्जाम्स के लिए, ठीक है। किसी भी एग्जाम में Current Affairs से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं, तो हम लोग डिस्कस करेंगे सेवेंथ ऑफ अक्टूबर से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ रहे हैं, जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहे हैं, चाहे वो अपॉइंटमेंट हो, रेजिग्नेशन हो या कोई भी करंट अफेयर, ठीक है, राष्ट्रीय मुद्दे जो भी आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, ऐसे सारे इंपॉर्टेंट चीज़ें हम आज डिस्कस करते हैं। Okay, let's start. Neha Thakur who secured, ठीक है, <laughs> अभी आप सबको पता है अभी क्या एशियन गेम्स चल रहे हैं। एशियन गेम्स की बात करूँ तो एशियन गेम्स कहाँ चल रहे हैं हमारे? चाइना के अंदर। ओके, चाइना के अंदर एशियन गेम्स चल रहे हैं और ये एशियन गेम्स जो है इसकी कौन सी एडिशन है, तो इस बार ध्यान रखोगे नाइनटीन्थ एडिशन है। क्वेश्चन पूछा जाएगा इन सब चीज़ों पे, ठीक है। कौन सा एडिशन है? नाइनटीन्थ एडिशन है। और चाइना में ये इवेंट कहाँ जा रहा है? चाइना में कहाँ चल रहा है ये इवेंट? तो हैंग जाओ, ठीक है, हैंगजाओ चाइना में ये इवेंट चल रहा है और ये अभी एट्थ ऑफ अक्टूबर तक ये इवेंट रहेगा। कब से स्टार्ट हुआ है? एट्थ ऑफ अक्टूबर तक इवेंट रहेगा और स्टार्ट कब से हुआ है? ट्वेंटी थर्ड सेप्टेम्बर से। ओके, ट्वेंटी थर्ड ऑफ सितंबर से ये इवेंट स्टार्ट हुआ है और एट्थ ऑफ अक्टूबर से तक रहेगा। बात करते हैं अपन वापस क्वेश्चन पे आते हैं। Neha Thakur who secured a silver medal for Indian at Asian Games, ठीक है, एशियन गेम्स में जो कि सिल्वर मेडल लेकर आई है, कौन लेकर आई है? नेहा ठाकुर, ठीक है। कौन सा रजत पदक लेकर आई है नेहा ठाकुर एशियन गेम्स में? वो कौन से स्पोर्ट्स से बिलोंग करती है, मीन्स वो किस खेल में वो सिल्वर मेडल यानी रजत पदक लेकर आई है? आपका आंसर बनेगा सेलिंग के अंदर। अब तक इंडिया ने सबसे ज़्यादा जो मेडल्स जीते हैं वो शूटिंग में जीते हैं। अब एक दो दिन बाकी है हमारे पास एशियन गेम्स के, तो पूरी लिस्ट हमारे पास आ जाएगी, तो हम डिटेल डिस्कस करेंगे, उसके ऊपर पूरा एक लेक्चर लेकर आऊँगी कि एशियन गेम्स में किसको कितने मेडल्स मिले, किस किस अलग अलग स्पोर्ट्स में मिले हैं, ठीक है। स्टार्ट कर, तो आपका आंसर बनता है सी, सेलिंग। नेहा ठाकुर के <laughs> नेहा ठाकुर कौन से गेम से रिलेटेड है? तो आपका बनता है सी, सेलिंग से। नेक्स्ट, सुदीप्ति क्या है आपका? सुदीप्ति हजेला, विकृति सिंह, हृदय छेदा और अनुष अग्रवाल किस खेल से जुड़े हैं? अगेन अभी देखो बहुत सारे लोगों को मेडल्स मिलेगा, है ना। अभी देखो इंडिया का जो इस बार का टारगेट है कितना है? सौ, हंड्रेड प्लस हमें मेडल्स लेकर आना है। तो आपको इतने नाम लर्न करने ही होंगे, वो सारे नाम लर्न करने होंगे, वो किस अलग अलग स्पोर्ट्स से बिलोंग करते हैं, उन्हें कौन से मेडल्स मिले हैं। ओके, कांस्य मिला होगा, ब्रॉन्ज रजत मिला होगा, स्वर्ण मिला होगा, आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि उनको कौन सा मेडल मिला है। किसी भी इंसान से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, कैसे भी पूछे जा सकते हैं, मेडल्स पूछे जा सकते हैं। यहाँ आपसे पूछा जा रहा है कि ये तीनों कौन से गेम से रिलेटेड है, तो कौन से गेम से रिलेटेड है? एक्वेस्ट्रेन से, यानी कि बात करूँ तो किससे रिलेटेड है? घुड़सवारी से। ओके, घुड़सवारी से रिलेटेड है। Next, the road tap support scheme initially set to expire on September 30। कब एक्सपायर होने वाला था? 30 सितंबर को। कोई एक स्कीम है, हर एक स्कीम को जब भी स्टार्ट करते हैं तो ऐसे डेट फिक्स कर देते हैं, इतने से इतने टाइम के लिए स्कीम चलेगी। तो 30 सितंबर को ये जो स्कीम है वो एक्सपायर होने वाली थी। अब क्या है कि उसको उसकी डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है कि अब थोड़े और टाइम तक के लिए ये चलेगी, ठीक है। तो आपको वही बताना है कि वो डेट कौन सी है, दिसंबर 31 2023, मार्च 31 2023, जून 30 2024 या सितंबर 30 2024। ओके, हमारे पास ये ऑप्शन है। अब ये तो होगा नहीं क्योंकि कब होने वाला था? सितंबर 30 2023 और ये 31 मार्च को ही है, तो ये तो ऑप्शन पहले ही एलिमिनेट हो गया। आपका आंसर क्या बनेगा? जून 30 2024। ओके, आंसर क्या बनेगा? जून 30 2024। अब अगर मैं बात करूँ तो ये क्या है, ड्यूटीज टैक्सेस लगते हैं ना एक्सपोर्ट प्रोडक्ट्स के ऊपर, ठीक है। ऐसे देख लो, जो duty tax, duties and taxes on export products, ठीक है, जो चीज़ें हम एक्सपोर्ट करते हैं उसके ऊपर जो ड्यूटी टैक्स लगते हैं उससे रिलेटेड ये स्कीम थी जो सितंबर 30 2023 को ख़त्म होने वाली थी, पर उसका, उसकी जो डेट है, उसकी जो टेन्योर है उसको इंक्रीज़ कर दिया गया, एक्सटेंड कर दिया गया, जो कि अब क्या है, जून 30 2024 तक है। Next, minister of fisheries animal husbandry and dairy inaugurated the renovated marine museum in which city. क्या है, एक मैराइन म्यूजियम, मैराइन की बात करूँ तो खारा पानी, खारा पानी की बात करूँ तो यानी कि जो मछली है, ठीक है, मछलियाँ, एक्वेटिक एनिमल्स, इनकी लाइफ की बात हो रही है कि इनकी, इनका एक म्यूजियम बनाया गया है, तो वो म्यूजियम कौन सी सिटी में है, ठीक है। अब देखो ये जो, सॉरी आज गला थोड़ा ख़राब है, हाँ सह लेना। चलो, तो जो ये मराइन म्यूजियम है, ये मराइन म्यूजियम कहाँ है आपका? विशाखापट्टनम के अंदर। विशाखापट्टनम में ये म्यूजियम है और इसके अंदर क्या वो सारे जो है ना एक्वेटिक एनिमल्स हैं, मराइन एनिमल्स हैं, मराइन मछलियाँ की बात करूँ तो, तो उनको क्या संग्रह किया जाएगा, उनकी अच्छे से देखभाल की जाएगी, उनके अच्छा एनवायरनमेंट दिया जाएगा कि अब वो उसके अंदर और लोग उसको विज़िट भी करेंगे। म्यूज़ियम है, म्यूज़ियम है तो लोग जाकर विज़िट भी करेंगे, ठीक है। और आप मुझे बताओगे कि ये ministry of fisheries animal husbandry और डेयरी फार्मिंग किन के पास है, ये आपका होमवर्क है। ओके, ये आपका होमवर्क है, ये मुझे आप क्वेश्चन, इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में बताओगे। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग। Who inaugurated the tourist facility at the Nathdwara Rajasthan? Rajasthan Nathdwara में अभी अभी एक टूरिस्ट अगर देखोगे तो आ, कान्हा जी और वल्लभाचार्य जी जो है, श्रीनाथ जी, अगर बात करूँ सही से तो श्रीनाथ जी, ओके, श्रीनाथ जी और वल्लभाचार्य जी, ठीक है, ये टूरिस्ट स्पॉट है। इनको, इनकी इनॉग्रेशन किन्होंने की है, यानी इनको किस किन्होंने स्टार्ट किया है। तो अगर बात करूँ तो किन्होंने किया, अभी अभी प्राइम मिनिस्टर मोदी जी यहाँ पे विजिट कर कर आए हैं और उन्होंने ही इस टूरिस्ट फैसिलिटी को इनॉग्रेशन किया है, ठीक है। इसका उद्घाटन किन्होंने किया है? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने। ओके, हम नेक्स्ट चलते हैं। Which ministry administrators the prime minister क्या है, स्वनिधि स्कीम्स, ठीक है। स्वनिधि स्कीम के बारे में बात करूँ, आत्मनिर्भर, ठीक है, हमारे जो मोदी जी हैं, मोदी जी का क्या है टारगेट कि इंडिया को आत्मनिर्भर बनना है, है ना, इंडिया को आत्मनिर्भर बनना है, तो उसी से रिलेटेड है ये स्वनिधि आत्म स्वनिधि, उसी से रिलेटेड है ये स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि स्कीम, यानी कि स्ट्रीट वेंडर्स को भी अब आत्मनिर्भर बनाने का ये स्कीम है। ओके, तो अब यही क्वेश्चन है आपका, जो ये प्राइम मिनिस्टर स्वनिधि स्कीम है ये कौन से मिनिस्ट्री से रिलेटेड है या इनमें से कौन सी चीज़ है जो उससे रिलेटेड है कि उन्होंने स्टार्ट किया है। Ministry of housing and urban affair, ministry of finance, ministry of commerce and industry, ministry of micro small and medium enterprises. अब देखो माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस नहीं होगा आंसर, क्यों? आपको लग रहा होगा कि है ना स्ट्रीट वेंडर्स की बात करें, पर स्ट्रीट वेंडर्स माइक्रो स्मॉल में भी नहीं आते, ये उस माइक्रो और स्मॉल से बड़े होते हैं। जिसकी बात कर रही हूँ मैं, माइक्रो यानी लघु उद्योग जो होते हैं ना, वो वेंडर वाले वेंडर वाले बहुत छोटे हैं, उस लघु में वो नहीं आते। ओके, तो यानी ये ऑप्शन तो चला गया। Ministry of commerce and industry नहीं रहेगा, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ये चीज़ें नहीं देखती, ministry of housing and urban affair आपका आंसर बनेगा। ओके, जो ministry of housing and urban affair आपका आंसर बनेगा, और ये किसके पास है वो भी आप मुझे बताओगे। देखो मैं डेली डेली पूछूंगी कौन सी मिनिस्ट्री किन के पास है, तो इससे क्या होगा कि तुम्हें रिवाइज होगा। एटलीस्ट एक बार गूगल करके चेक करोगे ना, दस बार, दस अलग अलग वीडियोस देखोगे, दस अलग अलग क्लास देखोगे, उसमें अगर तुम रिवाइज कर रहे हो, मैं बता दूंगी पर फिर दिमाग से चला जाएगा, खुद से सर्च करोगे याद रहेगा। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं, which of the following is the name of the indigenous light combat aircraft. ठीक है, लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट जो आईएएफ को यानी इंडियन एयरफोर्स को अभी अभी मिला है। ठीक है, अभी अभी इंडियन एयरफोर्स बात करूँ तो एच ए एल, ठीक है, एच ए एल क्या होता है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। इसने आ, इंडियन एयरफोर्स को अभी ए फर्स्ट विमान दिया है, ठीक है, पहला विमान दिया है, वो कौन सा है? लाइट कॉम्बैक्ट एयरक्राफ्ट है, तो वो लाइट कॉम्बैक्ट एयरक्राफ्ट कैसा है? ए एम ए सी है, लैक एम के टू है, तेजस है, ठीक है, H L H F twenty four merit है, या नन ऑफ the above. आपको ये आंसर बताना है। आंसर क्या होगा? लो लाइट कॉम्बैक्ट जो एयरक्राफ्ट है वो कौन सा है? तेजस। और ये कौन सा है? टू सीटर है, ठीक है, टू सीटर। ये इंडिया का पहला टू सीटर एयरक्राफ्ट है, ऐसा फाइटर जेट पहला एयरक्राफ्ट है। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। Which, uh, which is the theme of the World Animal Day 2023? जो वर्ल्ड एनिमल डे 2023 है इसकी क्या थीम है? वर्ल्ड एनिमल डे क्यों सेलिब्रेट करते हैं हम लोग? uh, ताकि वन्य जो, जो जीव हैं उनकी भी हम लोग रक्षा कर सकें, उनके बारे में सोच सकें, एक ऐसा हम डे निकालें कि उस दिन बैठ के प्लानिंग कर सकें कि इन लोगों को भी ज़रूरत है ना अलग अलग चीज़ों की, जैसे हमें हर फैसिलिटी की ज़रूरत है, उनको भी फैसिलिटीज चाहिए, तो उसके लिए डे है वर्ल्ड एनिमल डे। कब आता है? आप आंसर बताओगे, मैं थीम बताती हूँ। इसका थीम क्या रहेगा? ग्रेट और small love them all. Okay, great और स्मॉल लव देम ऑल, यानी कि जानवर छोटे हैं बड़े हैं कैसे भी जानवर हैं, सबको प्यार से, सबको प्यार से रखना है, सबके लिए हमारे मन में अच्छी भावना होनी चाहिए। Okay, next, when was the first edition of the annual joint military exercise Sampriti? ठीक है, संप्रीति की बात करूँ तो संप्रीति इंडिया, इंडिया की बांग्लादेश के साथ बायलैटरल एक्सरसाइज होती है, ठीक है। Sampriti between India and Bangladesh, ठीक है, किसके साथ होती है? इंडिया की, इंडिया और बांग्लादेश की ये एक्सरसाइज होती है। हमारा क्वेश्चन क्या बनना है? व्हेन वाज फर्स्ट एडिशन, पहली बार ये मीटिंग, कोई ना कोई चीज़ पहली बार, ठीक है, आप मान लो आज अठारह साल के हो, कभी ना कभी पहली सब एक साल के भी हो गए, तो वो जब एक साल के हुए थे यानी कि आपका बर्थडे कब आता है, डेट ऑफ बर्थ क्या है आपकी, वैसे ही तो जो संप्रीति है उसका डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो क्या हो जाएगा आपका आंसर 2009। ओके, क्या आंसर बनेगा? संप्रीति कब? 2009 में पहला एडिशन हुआ था। अगर मैं बात करूँ और भी बहुत सारे अभ्यास की, ठीक है, मीन्स बहुत सारे ऐसे एक्सरसाइजेज रहते हैं, तो ऐसे एक्सरसाइजेज की बात करूँ तो सबसे पहले हम बताते हैं यूएस, ठीक है, यूएस के साथ इंडिया की कौन कौन सी होती है? युद्ध अभ्यास, ओके, क्या क्या होता है? युद्ध अभ्यास, कोप इंडिया और वज्र प्रहार। ओके, ये किसके साथ होता है? यूएस के साथ। वहीं मैंने बहुत बार बता रखा है फ्रांस के, फ्रांस के साथ किसका होता है? मीन्स इंडिया और फ्रांस का जब है ना ऐसे बायलैटरल एक्सरसाइजेज होते हैं उसका नाम क्या है? तो वरुण है, गरुड़ है। थाईलैंड की बात करूँ तो इंडिया की थाईलैंड के साथ क्या होती है?
ओके, थाईलैंड के साथ क्या होती है? तो थाईलैंड के साथ होती है मैत्री। ओके, थाईलैंड के साथ क्या होती है? मैत्री। और अगर हम बात करें सिम्बेक्स, ओके, सिम्बेक्स, सिम्बेक्स इंडिया की किसके साथ होती है? सिंगापुर के साथ। ठीक है, इंडिया की सिंगापुर के साथ क्या होती है? सिम्बेक्स। और हम बात करें तो सिलनेक्स, ओहो, ठीक है, इंडिया की और क्या होती है? सिलनेक्स। ये किसके साथ होती है? ये होती है श्रीलंका के साथ। ओके, ऐसे बहुत सारे एक्सरसाइजेज होती है। ठीक है, आपको हर एक कंट्री किस किस कंट्री के साथ, एटलीस्ट अपने जो पड़ोसी कंट्री है जिनके साथ रेगुलर बेसिस पे एक्सरसाइजेज होती रहती है, वो एक्सरसाइजेज आपको लर्न करनी पड़ेगी। मैं लेकर आती हूँ कोई अच्छा सा ट्रिक से वीडियो जिससे आपको ये चीज़ें लर्न हो जाए। ओके, तब तक नेक्स्ट क्वेश्चन चलो। Where does Basohli pashmina originate from? ठीक है, क्या है? बसौली पश्मीना की उत्पत्ति कहाँ से होती है? पश्मीना क्या होता है? पश्मीना एक क्लॉथ होता है, ठीक है, एक गर्म कपड़ा होता है, शॉल। अगर पश्मीना के शॉल्स देखे होंगे बहुत ही ज़्यादा सुंदर होते हैं, वो हैंड क्राफ्टेड होते हैं, वहाँ के कारीगर उसको हाथ से उसकी क्राफ्टिंग करते हैं और तब ये पश्मीना शॉल्स बनते हैं। ये बहुत ही लाइट वेट होता है, एकदम हल्का सा। अगर, अगर ऐसे बात करूँ तो कभी सुना है आपने बना सिल्क के कपड़े होते हैं, उनका आपने सुन रखा है कि जो रिंग होती है ना अंगूठी, उस अंगूठी में से पूरी की पूरी साड़ी इस तरफ से उस तरफ हो जाए, वैसे ही ये होता है, एकदम पंख जितना हल्का होता है, बहुत ही लाइट, बहुत ही ब्राइट कलर्स होते हैं इसके। ओके, तो ये अभी अभी इसको क्या मिला है, याद रखना, न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि अभी अभी इसको जीआई टैग मिला है। ओके, जियो जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग इसको मिला है। जीआई टैग किसको मिला है? बसौली पश्मीना को। ओके, ये क्या है हमारा एक हैंडीक्राफ्ट, अगर बात करूँ कहाँ की है तो कठुआ इन जम्मू कश्मीर। ठीक है, जम्मू कश्मीर का एक हैंडीक्राफ्ट है, लोग हाथों से कढ़ा कढ़ाई करते हैं, एक तरीके का शॉल बनाते हैं, वुलन कपड़े बनती है, समझ के। Next, how many youth titles has India won the SAFF championship? SAFF championship किस में होता है? क्रिकेट में, फुटबॉल में होता है। ओके, क्रिकेट अभी वर्ल्ड कप चल रहा है, क्रिकेट ही दिमाग में स्टार्ट करते हैं। ठीक है, आ, तो जो सैफ चैम्पियनशिप है, तो सैफ चैम्पियनशिप में आज तक इंडिया ने यूथ टाइटल कितने, आठ यूथ टाइटल जीत चुके हैं। अभी अभी बात करूँ तो अभी अभी अंडर नाइनटीन में भी इंडिया जीत चुकी है। कितना? पाकिस्तान वर्सेज इंडिया का मैच था। ओके, पाकिस्तान वर्सेज इंडिया का मैच था, स्कोर था जीरो, स्कोर था थ्री, इंडिया जीत गई। ओके, ये था। नेक्स्ट, अब हमने जो भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज थे वो डिस्कस कर लिए। अब एक बार अपन देखते हैं डिटेल न्यूज़ के ऊपर, डिटेल न्यूज़ क्या क्या चीज़ें हैं। सबसे पहला, Jyoti Aditya Aditi Parineet strike gold in compound archery. ठीक है, एट एशियन गेम। आर्करी क्या होता है?
निशाना लगाते हैं, राम जी धनुष लगाते थे, धनुषवान, ठीक है। तो इन्होंने, इन तीनों ने गोल्ड मेडल जीता है, ये न्यूज़ में है, ठीक है। क्वेश्चन आएगा बहुत ज़्यादा। अभी देखो एशियन गेम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है तुम लोगों के लिए। एशियन गेम्स के एक एक चीज़ पे ध्यान रखना, इवेंट कहाँ हो रहा है, ये सब चीज़ें तो डेली रिवाइज कर रही हूँ मैं। जैसे ही कोई नया मेडल आता है मैं सारा कुछ रिवाइज कर रही हूँ तुम्हारे लिए। पर एक एक इंसान कौन से स्पोर्ट्स से बिलोंग करता है, कौन सा मेडल मिला है, जैसे इनको कौन सा मिला है, गोल्ड मेडल, ठीक है। तो ऐसे जो स्वर्ण पदक मिले हैं, कौन से पदक मिले हैं, और ये भी पूछा जा सकता है आपसे कभी-कभी कि ये जो है, अगर जैसे गोल्ड मेडलिस्ट और ऐसे, तो ये कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं, ठीक है। चलो सिटी तक तो लर्न करना बहुत मुश्किल है, कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं ये भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। हम आते हैं वापस हमारे टॉपिक के ऊपर। India's archery team continued its exceptional performance at the nineteenth Asian game. मैंने भी हमने बात की कौन सा एशियन गेम है इस बार, नाइनटीन्थ एशियन गेम है। क्लिंचिंग द गोल्ड मेडल, कौन सा मेडल जीता है इन्होंने, gold medal in a thrilling final match against Chinese, ठीक है। चाइनीज तैपी जो है उनके अगेंस्ट में इन्होंने गेम खेला, जो आर्चरी था उन्होंने खेला और गोल्ड मेडल जीत कर आए हैं। ओके, भारत की तीरंदाजी टीम ने 2023 में 19वीं एशियाई खेलों में चीन ताइपे के खिलाफ रोमांचक फाइनल मैच के में स्वर्ण पदक जीतकर अपना नाम असाधारण में अपना नाम उन्होंने स्वर्ण अक्षरों में दर्ज करा दिया है। स्वर्ण मेडल लेकर आए हैं। कौन लेकर आए हैं, नाम याद रखना, ज्योति, अदिति, परिणीत, ठीक है। कौन कौन है, ज्योति है, अदिति है और परिणीत है। नेक्स्ट बात करें हम लोग बाटा ट्रैवल मार्ट, ठीक है। कहाँ हुआ था ये, न्यू दिल्ली के अंदर हुआ था। चार से छः अक्टूबर तक ये इवेंट चला था। क्या कहाँ है, ये चीज़ें याद रखो। कहाँ है पाटा जो इवेंट है, ट्रैवल मार्ट है एक तरीके से, और ये 2023 रहा था इसका संस्करण। चार से छः अक्टूबर तक न्यू दिल्ली इंडिया में ये इवेंट रहा था। चलो देखिए, यही यही बात है, मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने इसका इनॉग्रेशन किया था, जो पाटा इवेंट है इसका इनॉग्रेशन किया था, यही आपका न्यूज़ है। यह है भारत के पर्यटन मंत्रालय ने नई दिल्ली को जीवन शहर में पैसिफिक, ठीक है, फुल फॉर्म देख लो पाटा का, पैसिफिक एशिया ट्रैवल एसोसिएशन, ठीक है। क्या है पाटा का full form, Pacific Asia travel association, ठीक है। ये आपका फुल फॉर्म है, फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है। कहाँ रही थी इवेंट, न्यू दिल्ली में, ठीक है। इवेंट कहाँ रही थी, न्यू दिल्ली में, और कब रही थी, चार से छः अक्टूबर तक। ये कौन सा था, ये इसका छियालीसवां एडिशन था। कौन सा एडिशन, कौन सा संस्करण था, फोर्टी सिक्स्थ एडिशन था, ठीक है। Edition of the prestigious event is being held at the magnificent international, और इवेंट रहा कहाँ है, ठीक है। एडिशन कौन सा था, फोर्टी सिक्स्थ एडिशन था। चीज़ें मैं हाईलाइट कर रही हूँ, वो चीज़ें इंपॉर्टेंट है, उस पर क्वेश्चंस बनेंगे।
एडिशन कौन सा था? फोर्टी सिक्स एडिशन था। और ये इवेंट रहा कहाँ था? तो international exhibition cum convention centre, ठीक है, international exhibition cum convention centre. और ये कन्वेंशन सेंटर है कहाँ पे आपके? तो प्रगति मैदान में, ठीक है। इवेंट कहाँ है ये, लोकेशन क्या है इस एग्जीबिशन कम जो कन्वेंशन सेंटर है इसकी लोकेशन कहाँ पे है? तो आपके न्यू दिल्ली प्रगति मैदान के अंदर। ओके, इवेंट कब तक रहा था? अक्टूबर फोर से छः अक्टूबर तक ये इवेंट रहा था, ठीक है। चेयरमैन पाटा क्या नाम है? पीटर सैमोन, ठीक है। पीटर सैमोन ने आ, अगर बात करें तो इन्होंने हाईलाइट किया है इस इवेंट को, इस इवेंट के बारे में चीज़ें बताई है। पाटा के अध्यक्ष पीटर सोमेन ने इस महत्वपूर्ण कार्यक्रम की मेजबानी के लिए पर्यटन मंत्रालय के प्रति आभार व्यक्त किया है, क्योंकि पर्यटन मंत्रालय यानी कि जो टूरिज्म मिनिस्ट्री है उन्होंने ऑर्गेनाइज किया है, उन्होंने अटेंड किया है इस इवेंट को, इनॉग्रेट किया है। Okay, additionally he commenced the travel for life, ठीक है, ट्रैवल फॉर लाइफ इनिशिएटिव, यानी कि ज़िंदगी में घूमना चाहिए। अगर आप घूम रहे हो ना, अगर आप मान लो एक ही शहर में रह रहे हो तो आप कुछ नहीं सीख रहे हो। आप दुनिया घूम के आओ, आप सही बता रहे हो, आप बहुत सारी चीज़ें सीख जाओगे। आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं, आप सिर्फ भारत भारत घूम लो, ठीक है, हम आप हमारा इंडिया घूम लो, और ऐसे नहीं फाइव स्टार होटल में जाके रहो। अ, जैसे आप बनारस जा रहे हो, ठीक है, बनारस गए तो बनारस की जो लॉज होते हैं ना, नॉर्मल गेस्ट हाउस या धर्मशाले जैसी जगह है ना, आ, चलो ठीक है अगर तुम्हें थोड़ा अच्छा चाहिए तो आजकल एक जॉस्टल्स आते हैं, ठीक है, जॉस्टल्स आते हैं, हॉस्टल जैसा ही होता है जॉस्टल्स, उसके अंदर रहो, वहाँ पे अलग-अलग स्टेट के अलग-अलग कंट्री के भी लोग आपकी तरह बैचलर्स आते हैं, उसमें रहो। एक तो अलग-अलग नए-नए लोगों से मिलोगे, हर एक इंसान आपसे बात करेगा और साथ ही साथ एक नई जगह घूमोगे, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस होता है। You must go. चलो, इस, अ, इसके अतिरिक्त उन्होंने वैश्विक प्रकृति के लिए इसकी क्षमता पर प्रकाश डालते हुए जीवन के लिए यात्रा, जीवन के लिए यात्रा कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ है ये इन्होंने एक्सप्लेन किया है। ये जो चीज़ है, जो पाटा है, ठीक है, ये 1951 में PATA जो है ये 1951 में इसका फाउंडेशन हुआ था। इसकी स्थापना कब हुई थी, कब स्थापित हुई थी ये ऑर्गेनाइजेशन? 1951 में, ठीक है। नाम क्या है? Pacific Asia Travel Association, okay, Pacific Asia Travel Association. और ये है कहाँ पे, ठीक है, जो बाटा है कहाँ पे, तो ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये बनेगा आपका बैंकॉक में, ओके। बैंकॉक कहाँ है? थाईलैंड में। नेक्स्ट आप इमेज देखो कौन है हमारे, अर्जुन मुंडा जी, है ना। अर्जुन मुंडा कौन है? ट्राइबल मिनिस्टर है हमारे, कैबिनेट के ट्राइबल मिनिस्टर है। चलो कुछ स्टार्ट करते हैं। Arjun Munda inaugurates the fourth EMRC National Cultural and Literary Fest and Kala Utsav, ठीक है। Literary fest, cultural and literary fest और कला उत्सव इन्होंने आ, क्या किया है, इनोग्रेट किया है।
Union Minister for Tribal Affairs Shri Arjun Munda inaugurated the fourth Eklavya model. कौन सा? Fourth Eklavya model residential school. Okay, ये एकलव्य मॉडल के स्कूल्स फिलहाल आप देखोगे तो यूपी में भी स्टार्ट किए गए हैं। ये क्या होता है कि एक बेसिक एजुकेशन सिस्टम बिल्ड करने के लिए एकलव्य स्कूल्स ओपन किए जा रहे हैं, हर जगह किए जा रहे हैं, और ये एक बहुत अच्छे लेवल का एजुकेशन प्रोवाइड करेगा स्टूडेंट्स के अंदर, जो हमारी अपकमिंग जनरेशन है उनके लिए। ओके, स्टार्ट करते हैं। Literally national cultural literary fest and Kala Utsav 2023 in the picture city of, ये इवेंट रहा कहाँ था? देहरादून में, थर्ड ऑफ अक्टूबर 2023 को। ठीक है, ये जो अपना फेस्ट है, कला उत्सव है, ये कहाँ रहा था? देहरादून के अंदर। ओके, कहाँ रहा था? देहरादून के अंदर। और इवेंट रहा कब था? थर्ड ऑफ अक्टूबर को, तीन अक्टूबर को। और किन्होंने इनॉग्रेट किया था? तो अर्जुन मुंडा जी ने। अर्जुन मुंडा जी कौन है हमारे? तो ये है आपके ट्राइबल और अफेयर मिनिस्टर। ट्राइबल अफेयर के जो मिनिस्टर है वो है आपके Arjun Munda ji. Next, the event was graced by the presence of chief minister. साथ ही साथ देहरादून आपको पता है, देहरादून उत्तराखंड में है, तो उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर भी ने भी अटेंड किया था मीटिंग। और वहाँ चीफ मिनिस्टर का क्या नाम है? श्री पुष्कर सिंह धामी। क्या नाम है? श्री पुष्कर सिंह धामी। इन्होंने भी मीटिंग अटेंड किया था। Was hosted at the Maharana Pratap sports college. Event कहाँ रहा था? महाराणा प्रताप स्पोर्ट्स कॉलेज के अंदर ये इवेंट रहा था। Okay, organise by the National Education Society and tribal students. ठीक है, और, और ये जो इवेंट है, ये इवेंट ऑर्गेनाइज किन्होंने किया था? याद रखना किन्होंने किया है? Organise by National Education Society for tribal student, यानी कि नेस्ट नेस्ट ने ऑर्गेनाइज किया था। नेस्ट ने क्या ऑर्गेनाइज किया है? याद रखना क्या ऑर्गेनाइज किया है? National cultural and literary fest. ठीक है, national cultural and literary fest, यानी कि कल्चर से रिलेटेड और लिटरेरी यानी बुक्स पढ़ाई से रिलेटेड। ठीक है, फेस्ट और साथ ही साथ क्या? कला उत्सव। कला उत्सव किन्होंने होस्ट किया है, यानी किन्होंने ऑर्गेनाइज किया है? National education for tribal students, यानी कि नेस्ट ने ऑर्गेनाइज किया है। This year four day event was scheduled from the third to six of October. ये जो इवेंट रही है वो तीन थर्ड अक्टूबर से लेके सिक्स ऑफ अक्टूबर तक रही है। ठीक है, कितने टाइम तक रही है? तीन से छः अक्टूबर तक रही है। पार्टिसिपेशन ओवर दो हज़ार tribal students hailing from twenty two different states. और अब देखो शॉर्ट में चीज़ें याद रख लो। ओके, शॉर्ट में चीज़ें याद रख लो। हाँ देखो इधर इवेंट कब तक रही है?
अरे यार हाँ इवेंट कब से रही है? थर्ड अक्टूबर से लेके सिक्स ऑफ अक्टूबर तक। साथ ही साथ 2000, क्या हो गया है इसको, हाँ 2000 बच्चों ने पार्टिसिपेट किया है, 2000 ट्राइबल स्टूडेंट्स ने पार्टिसिपेट किया है और साथ ही साथ 22 स्टेट्स, ओके 22 स्टेट्स ने पार्टी किया, मीन्स 2000 बच्चे जो कि 22 स्टेट्स से हैं, उन्होंने 3 और 6 अक्टूबर को पार्टिसिपेट किया है इस कला उत्सव के अंदर। नेक्स्ट, अब हम बात करते हैं, हल्दी दिख रही है तुम्हें? हल्दी की इमेज दिखाई दे रही है? हल्दी, हल्दी क्या है? हमारे हर एक खाने में हल्दी, अब अगर खीर में नहीं तो हल्दी बहुत इंपॉर्टेंट है। हल्दी की अगर देखिए तो आयुर्वेदा के हिसाब से हल्दी हर एक बीमारियों का जड़ है, ठीक है। आपको पेन हो रहा है, ठीक है, पेन हो रहा है, सिर्फ ऊपर ऊपर आप हल्दी का लेप लगा लो। आपको खांसी जुकाम है, दूध के अंदर हम हल्दी मिला के पी लेते हैं, खांसी जुकाम चला जाता है। बहुत ज़्यादा अगर पेन है, ठीक है, अगर आपका यहाँ पे कट गया है, अगर आप आयुर्वेदा या फिर जो परंपरागत जो चल रही है मेडिसिन्स ऐसी लाइफ में, तो उसमें क्या होता है, अगर आपकी कट लग जाता है तो वहाँ पे भी हल्दी लगा के उसका लेप लगा लेते हैं, क्लॉटिंग का काम करता है। बस मेडिकेशन के हिसाब से भी और हेल्थ के हिसाब से भी ये क्या ब्लड प्योरीफाई भी करता है। आपके खून के अंदर क्या होता है, कुछ टाइम बाद अगर मान लो कुछ है, किसी वजह से ब्लड प्योरीफाइड नहीं है, मीन्स कुछ कचरा वचरा है ब्लड के अंदर, तो ये नेचुरल ब्लड प्योरिफिकेशन का भी काम करता है। बहुत अच्छा होता है अगर आप हल्दी को, मैं हल्दी का अभी स्पॉन्सरशिप नहीं कर रही हूँ, मैं बस बता रही हूँ हल्दी कितनी इंपॉर्टेंट है आपकी लाइफ में। स्टार्ट करें? हम्म वेट वेट वेट, हाँ स्टार्ट करो। Government of India notify establishment of national turmeric board. India जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है वो क्या कह रही है कि नेशनल टर्मरिक बोर्ड बनाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि हम क्या हैं, हम सबसे ज़्यादा हल्दी का हल्दी उत्पादन करते हैं, हम भारतीय लोग सबसे ज़्यादा हल्दी उत्पादन कर रहे हैं और साथ ही साथ सबसे ज़्यादा कंज्यूम भी कर रहे हैं। इंडिया में बात करूँ तो वर्ल्ड का 62%, ठीक है, 62% जो वर्ल्ड का हल्दी है वो हमारे इंडिया में ही उपजता है। ओके, डिटेल में न्यूज़ देखते हैं। भारत सरकार ने राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड के गठन के अधिसूचित किया है कि हल्दी बोर्ड जो है ये इसकी गठन की जाएगी, जो देश के लिए हल्दी और हल्दी उत्पादों के विकास पर ध्यान देगी। किस पे ध्यान देगी? सिर्फ हल्दी पे फोकस्ड एक रहेगा। ओके, हल्दी से हल्दी पे ही फोकस्ड एक डिपार्टमेंट है, वो हल्दी को कैसे उत्पाद किया जाएगा, कैसे हल्दी की गुणवत्ता को सुधारी जाएगी, या हल्दी कैसे बनाओ कि है ना ये ज़्यादा टाइम तक चलेगा, एक्सपोर्ट करना इजी रहेगा, इसके जो फ़ार्मिंग कर रहे हैं उन किसानों को फ़ायदा हो, ऐसे हर एक छोटी छोटी चीज़ों पे ध्यान देगा क्या जो हल्दी का जो बोर्ड है नेशनल टर्मरिक बोर्ड वो। तो अगर बात करें अपन तो टर्मरिक is majorly cultivated, कहाँ कल्टीवेट किया जाता है? तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटक, एमपी, उड़ीसा, बंगाल एंड गुजरात। ठीक है, ये कुछ स्टेट्स हैं जहाँ सबसे ज़्यादा हल्दी का उत्पादन होता है हमारे भारत देश के अंदर। India is the largest producer, India क्या है सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस करता है। अभी मैंने बात करी आपसे कि इंडिया जो हल्दी उगाने में वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट है, सबसे ज़्यादा हल्दी कहाँ उगती है, प्रोडक्शन कहाँ होता है? हमारे इंडिया में। साथ ही साथ सबसे बड़ा कंज्यूमर भी है। हम जैसे चाय पत्ती बनाने में, हम चाय पत्ती बनाने के सबसे बड़े आ, सबसे ज़्यादा चाय पत्ती बनाते हैं और साथ ही साथ सबसे ज़्यादा कंज्यूम कर लेते हैं वर्ल्ड के अंदर। शक्कर बनाते हैं, इंडिया शक्कर बनाने में भी यानी चीनी बनाने में भी सबसे टॉप पे है और सबसे ज़्यादा कंज्यूम कर लेता है, इसलिए हम एक्सपोर्ट नहीं कर पाते। अगर हम वही एक्सपोर्ट करें हमारे पास पैसे आएंगे, पर हमें सुबह चाय चाय चाहिए, शाम को चाय चाहिए, दोपहर में चाय चाहिए, खाने के पहले नींद नहीं आए तो चाय चाहिए, सर दुख रहा है चाय चाहिए, सर नहीं दुख रहा है मज़ा आ रहा है तो भी चाय चाहिए, हर बात पे हमें चाय चाहिए। तो चाय पत्ती इसलिए इंडिया में सबसे ज़्यादा यूज़ हो जाती है, हम कंज्यूम कर लेते हैं, वही बात है। And exporter of turmeric in the world, क्या सबसे लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहा है, सबसे ज़्यादा कंज्यूम कर रहा है, फिर भी हमारे पास इतना बच रहा है, ये हम सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट कर रहे हैं। ठीक है, टर्मरिक का सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट कहाँ कर रहे हैं? इंडिया ही कर रहा है। It enjoy 62% share, कितना? बासठ प्रतिशत share in the global turmeric market. Global turmeric market के अंदर 62% जो है वो इंडिया की भागीदारी है। ओके, ये मान लो ये पूरा है तो 62% यानी ये 50% होगा। ओके, ये 50% है और थोड़ा सा और 60%, इतना मान लो, इतना पूरा इंडिया का टर्मरिक मार्केट पे कब्जा है। ओके, ड्यूरिंग द 2022-23 की बात करूँ, ओके 2022-23 की बात करूँ तो 1534 लाख टन, कितने? 1534 lakhs ton of turmeric and products to be turn in कितना, कितने बिलियन डॉलर का? 207.45 million dollar were exported to Bangladesh. कहाँ कहाँ? बांग्लादेश में, यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में और मलेशिया में। ओके, इतना ज़्यादा हमने एक्सपोर्ट किया है। कितना एक्सपोर्ट किया है? लगभग 1534 लाख टन एक्सपोर्ट किया है। कितने मिलियन डॉलर का बिजनेस किया है? 207.45 मिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट किया है हमने, बिजनेस किया है। ओके, अब देखो हमने भी बात की कि जो बोर्ड बनाने की ज़रूरत है, टर्मरिक बोर्ड बनाने की ज़रूरत है, क्यों ज़रूरत है, ऐसी क्या चीज़ें चाहिए, तो उन किन चीज़ों पे ध्यान रखेगा। अगर हमने कोई भी चीज़ का गठन किया है वो किन चीज़ों पे ध्यान रखेगा, तो वो आपकी ध्यान रखेगा। प्रोवाइडिंग क्या करेगा, लीडरशिप एंड कोऑर्डिनेशन, मीन्स उसमें कुछ लीडर्स बैठेंगे, वो ध्यान रखेंगे कि हमें किन किन चीज़ों पे ध्यान रखना है। Okay, increasing awareness and consumption, कि हल्दी हमारे लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप हल्दी डेली ले रहे हो, कंज्यूम कर रहे हो, तो ये आपकी हेल्थ के लिए कितना अच्छा है। और साथ ही साथ बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, हल्दी गर्म होता है, बहुत ज़्यादा नहीं लेना होता है। तो वो सारे अवेयरनेस भी, मिसकंसेप्शंस भी कि हम बहुत ज़्यादा हल्दी लेंगे, घर वाले कहते हैं बहुत ज़्यादा भी नहीं लेना है, पर लेना कितना ज़रूरी है, ये सारी चीज़ें ये बोर्ड आपको बताएगी। इंटरनेशनल मार्केट, ठीक है, इंटरनेशनल मार्केट के अंदर हल्दी की जो अभी भी हमारा सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट कर रहे हैं हम लोग, तो हल्दी का एक लेवल सेट करेगी, ओके, कि अब हम कैसे इंटरनेशनल मार्केट में भी जाकर हल्दी सेल करें और हम हमारी जगह बनाएं। रिसर्च एंड डेवलपमेंट, हल्दी से और क्या-क्या चीज़ें, क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं, कहाँ कहाँ हम हल्दी का यूज़ कर सकते हैं, वो कैपेसिटी बिल्डिंग, ठीक है, लोगों को बताएगी, स्किल डेवलपमेंट, रोज़गार लेकर आएगी टर्मरिक के फील्ड में, फूड क्वालिटी, ठीक है, और सेफ्टी स्टैंडर्ड्स, हल्दी के सेफ रखने का, कैसे सेफ रहेगा, ओके, कहाँ कहाँ इसको यूज़ कर सकते हैं। हम क्या कर रहे हैं, फूड सेफ्टी की बात कर रहे हैं, तो कैसे हल्दी को प्रिजर्व करके रखें कि लंबे टाइम तक चले, ओके, तो वो फूड सेफ्टी और safeguarding, maximising the turmeric potential, turmeric की पोटेंशियल बहुत ज़्यादा दिनों तक, बहुत ज़्यादा दिनों तक हमारा हल्दी काम करता रहेगा, इसी बात पर डिस्कशन कर रहे हैं, यही है हमारा topic. Two day literature festival to be held in the weekend in Bangalore, ठीक है, कहाँ पे इवेंट रह रहा है, बैंगलोर के अंदर। क्या है, दो दिन का क्या है, एक लिटरेचर फेस्टिवल है। लिटरेचर यानी कि बुक होंगी, कहानियाँ होंगी, किताबें, पोएम्स, ऐसी छोटी छोटी चीज़ें होंगी। किसके लिए इवेंट में देख रहे हो, पिक्चर में देख रहे हो आप, बच्चों के लिए ये इवेंट रहेगी, ठीक है। The Neev literature festival 2023 is scheduled to be take place on October 7 and 8, 8 और 7 अक्टूबर को ये इवेंट है at the Neev academy. Neev academy में कौन सा, नीव ही, नीव ही फेस्टिवल का नाम भी है, नीव लिटरेचर फेस्टिवल, नीव एकेडमी में रहेगा, यमलूर बेंगलोर में इवेंट रहेगा। कब से कब, 7 और 8 अक्टूबर को, ओके, 7 और 8 अक्टूबर को। नाम क्या है, नीव लिटरेचर फेस्टिवल। कहाँ रहेगा, नीव एकेडमी में, बैंगलोर के अंदर। दिस ईयर, इस बार का थीम क्या है, what is childhood without stories. सोचो हमारे पास दादी कहानियाँ, दादी नानी की कहानियाँ नहीं होती, पंचतंत्र की कहानियाँ, बीरबल अकबर की कहानियाँ नहीं होती, कितना बोरिंग हो जाता। मुझे तो सही में मुझे ऐसा लगता है कितनी सारी कहानियाँ, कितना पूरा स्टोरी सुना है मैंने। मुझे अगर पूरी रामायण पता है आज तो शायद मेरी दादी की वजह से। दादी मुझे डेली कहानियाँ सुनाती थी रामायण को, मीन्स पूरी रामायण ना दिन हर डे कोई एक चीज़ लेकर कहानी सुनाती थी। मुझे आज पूरी रामायण पता है, पूरी महाभारत पता है, मुझे राजा रानियों की जो भी अपने हिस्ट्री की चीज़ें वो सब पता है, क्योंकि मुझे दादी ने कहानियाँ सुनाई हैं।
ओके, तो दिस ईयर द इस बार का थीम क्या है? What is the childhood without stories. इस बार चाइल्डहुड मीन्स स्टोरीज नहीं होंगे तो चाइल्डहुड क्या ही होगा, ये थीम है। This Neev literature festival was initiated in 2017। 2017 में ये इवेंट स्टार्ट किया गया था, followed by the introduction of the Neev book award. 2017 में ये इवेंट स्टार्ट किया गया था और 2018 में नीव बुक अवार्ड एक, अब जैसे फीफा, फीफा अवार्ड्स होते हैं, है ना, फीफा गेम होता है पर उसमें अवार्ड मिलता है, आईफा अवार्ड्स होते हैं, ठीक है, अलग अलग अवार्ड होते हैं, नेशनल अवार्ड्स होते हैं, वैसे ही नीव बुक अवार्ड है वो दिया जाता है। Over the years the festival has delved into thoughts provoking themes like क्या क्या, पार्टीशन। चलो एक बार बात करते हैं कौन कौन से थॉट प्रोवोक कर रही है। मीन्स स्टार्टिंग में इसका क्या आया मेन मुद्दा था, बच, बच, इमेज पिछली स्लाइड में देखी ना आपने कि बच्चों के लिए स्टोरीज लेकर आनी है, बच्चों को नई नई कहानियाँ बतानी, क्योंकि अगर बच्चे दिन भर मोबाइल में घुसे रहेंगे ना तो उनका दिमाग विकसित करना बंद हो जाएगा। सही बात है। मीन्स मान लो आ, मैंने आपको बचपन से ही फ़ोन पकड़ा दिया, आजकल के बच्चे बचपन से ही फ़ोन ले लेते हैं, उनको आप देखोगे आजकल के बच्चे के पास दुनिया भर का नॉलेज है, है ना, दुनिया भर का नॉलेज है। जैसे कि अगर उनको मान लो कुछ समझ में नहीं आ रहा, वो फटाफट गूगल करेंगे, सर्च कर लेंगे, ढूंढ लिया, पर उनका जो दिमाग है ना वो रुक गया है। ये मैं ऐसा इसलिए कहना चाहूँगी, रुक गया है मीन्स जैसे हम छोटे थे तो हम क्या करते थे कि चीज़ों को ढूंढने की कोशिश करते थे, दस बुक्स ऐसे खंगालते थे कि अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। हम गेम्स खेलते थे, कुछ गेम्स खेल रहे हैं तो हम नई तरीके से गेम्स बनाने की कोशिश करते थे, हम हमारे दिमाग की एक्सरसाइज करते थे कि ऐसा ऐसा करेंगे, ऐसा ऐसा करेंगे तो शायद ये हो जाए। पर आजकल नहीं हो रहा है, सीधा यूट्यूब किया, सीधा गूगल किया, उनको डायरेक्ट सोल्यूशन मिल रहा है, उनको पहले से उनको दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ रही, उनको डायरेक्ट सोल्यूशन मिल रहा है, दिमाग का एक्सरसाइज नहीं हो रहा। तो इसी चीज़ के लिए स्टोरेज और बुक्स के हम कैसे बच्चों को थोड़ा एक्सरसाइज करवा सके हम उनके माइंड का। पर अब जो, जो है स्टार्टिंग में अब क्या इसमें अलग अलग थीम्स भी लेकर आए हैं, जैसे कि पार्टीशन यानी कि विभाजन, ओके, पार्टीशन यानी विभाजन, मेमोरी एंड मेमोराइजेशन यानी कि स्मृति और स्मृतिकरण, ओके, ऐसी ऐसी टॉपिक्स हैं हमारे पास। परिधि, किनारे पर सीमाएं, भीतर और भीतर की सीमाएं, विविधता को अपनाना, मीन्स अलग अलग चीज़ें, जैसे पार्टीशन, जैसे इंडिया और पाकिस्तान का जो पाकिस्तान पार्टीशन हुआ था उसके बारे में हमारी कुछ कहानियाँ, कुछ पुरानी पुरानी हिस्ट्री, उन सब चीज़ों से रिलेटेड। और ठीक है, और क्या है विविधता, विविधता हमारे पूरी कंट्री में हमारी पूरी कंट्री में विविधताएं हैं, है ना, वो सारी चीज़ें इसमें बात की गई है। Next, the festival primarily target childrens over the age of पाँच साल, ठीक है, लगभग पाँच साल के ऊपर के जो बच्चे थे, पाँच साल तक के बच्चे थे, उनके ऊपर ये जो इवेंट था, नींव जो एकेडमी थी, वो उनके ऊपर फोकस्ड थी। बट फिर धीरे धीरे बड़े लोगों के लिए भी ये रखा जाने लगा, बड़े लोग भी इसमें पार्टिसिपेट करने लगे, उनको भी बुक्स पढ़ने में इंटरेस्ट आने लगा। ओके, अब ये चीज़ें किन किन चीज़ों पे होती है, पोस्ट पेंडेमिक, पेंडेमिक के पहले कैसा था सब कुछ, ओके, पेरेंटहुड, अगर आप पेरेंट्स बन रहे हो तो, और क्या बात कर सकते हैं पेरेंटिंग के, इकोलॉजिकल माइंड स्पेस, हम हमारे जो वातावरण में रह रहे हैं कैसे रह रहे हैं, कैसे रहना चाहिए, ये ऐसे बहुत सारे अलग-अलग टॉपिक्स हैं, ठीक है। कनेक्टर्स है, books as connectors, the future to talk, ठीक है, फ्यूचर ऑफ टॉक कि आगे क्या होने वाला है देश दुनिया में, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं। उन सारे टॉपिक्स पे अब ये यहाँ पे आपको बुक्स अवेलेबल मिल जाती है। Next, Coca Cola India rolls out 100% recycled PET bottles for small packs. अगर बात करूँ, ये देखो बॉटल्स, बॉटल्स आपको जो कोका कोला की जो बॉटल्स है ये आपको थोड़ी चेंज नज़र आ रही होगी। अब ये बॉटल्स क्या है, ये जो बॉटल्स है वो सारी रिसाइकेबल है, ठीक है, रिसाइकेबल है, यानी कि इनको रिसाइकल कर दिया जाएगा, कोई पॉल्यूशन नहीं करेगा। और इसका एम में है, यही एम है इनका कि रिसाइकल कर दिया जाएगा। डिटेल में न्यूज़ देखते हैं हम लोग क्या है। जो वीवरेज कंपनी है, वीवरेज मतलब पता है कोल्ड ड्रिंक्स होते हैं, तो जो वीवरेज कंपनी है कौन सी, Coca Cola India made a significant announcement on Wednesday. Wednesday को यानी कि बुधवार को एक अनाउंसमेंट करती है, उसके अंदर इन्होंने अनवील किया है, इन्होंने बताया है इट्स लेटेस्ट सस्टेनेबिलिटी। सस्टेनेबिलिटी का मतलब क्या हो रहा है कि हम जो चीज़ें आज यूज़ कर रहे हैं हम उन्हें ऐसे यूज़ करें कि हमारे आने वाली जनरेशन भी उसको, उनको लिए हम इनको बचा के रखें ताकि उनके लिए भी कुछ बचे। ऐसा नहीं कि हम आज सारा पेट्रोल यूज़ कर रहे हैं, आने वाली जनरेशन के लिए कुछ ना बचे। तो वही अगर हम सस्टेनेबिलिटी की बात कर रहे हैं तो हमें उनके फ्यूचर के लिए भी कुछ सोचना होगा जो नेक्स्ट जनरेशन आ रही है। Initiative to launch fully recycled, ठीक है, जिसे पूरी तरीके से रिसाइकल कर दिया जाएगा, वरना बॉटल्स के कचरे सालों साल, मिलियंस ऑफ ईयर बता रही हूँ ना मैं, लाखों करोड़ों साल तक ये प्लास्टिक ऐसे ही पड़े रहते हैं और कुछ नहीं होता, सिर्फ और सिर्फ धरती के अंदर जमा होते रहते हैं। तो ये क्या है, 100% रिसाइकल हो जाएगा bottles its flagship Coca Cola brand name. Okay, जो कोका कोला ब्रांड है इसने बताया कि जो अभी नए बॉटल्स लेकर आएंगे वो 100% रिसाइकल हो जाएगा, वापस से रीयूज़ कर सकेंगे। और ये बॉटल्स कौन से होंगे, 250 एम एल और 750 एम एल वाले जो बॉटल्स होंगे उन बॉटल्स के ऊपर ये ट्राई किया जाएगा, यानी कि जो छोटे पैक वाले बॉटल्स हैं उनके ऊपर। The initiative is set to make a positive impact, यानी कि ठीक है सकारात्मक इम्पैक्ट दिया जाएगा किसके ऊपर, साथ ही साथ जो उसकी कंज्यूमर्स है उनको भी लगेगा कि चलो हम कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं तो हम कुछ ऐसे पॉल्यूशन नहीं कर रहे हैं, थोड़ा सा हमारे अंदर भी आएगा, आ, हमारे कंट्री के लिए होगा, हमारे स्टेट के लिए होगा, एनवायरनमेंट के लिए, सबके लिए एक सकारात्मक सोच रहेगी। कौन से बॉटल्स पे होगी, 250 से 750 एम एल वाली जो बॉटल्स हैं उनकी पैकिंग पे रहेगी ये 100% रिसाइकल, रिसाइकेबल वाली चीज़। The move come as a part of Coca Cola's goal of commitment to reducing its environment footprints. वही सस्टेनेबिलिटी की तरफ यानी ग्रीन इंडिया, ग्रीन एनवायरनमेंट की तरफ स्टेप के लिए इन्होंने ये इवेंट इन्होंने ये चीज़ स्टार्ट किया है। The newly introduced recycled PET bottles are manufactured using food grade recycle. ठीक है, किससे? फूड ग्रेड रिसाइकल से ये चीज़ बनी होगी, जो कि क्या है? पीईटी। पीईटी की अगर बात करूँ तो पीईटी का फुल फॉर्म क्या है? पॉलीइथिलीन टेट्राफेथलेट। ठीक है, पॉलीइथिलीन टेट्राफेथलेट इसका पूरा फुल फॉर्म है, याद रखना। वैसे नहीं भी पूछा जाएगा पर फिर भी ये चीज़ एक्स्ट्रा नहीं पूछी जाएगी, आपसे पूछा क्या जाएगा एग्जाम में कौन से बॉटल्स में है, कितने एमएल के बॉटल्स पे है, किस ब्रांड ने किया है और कौन सी बॉटल है, तो PET recyclable hundred percent. Okay, next. तो ये था हमारा छोटा सा सेशन जिसमें हमने Current Affairs से रिलेटेड सारी बातें करी है, जो भी इंपॉर्टेंट Current Affairs रहे हैं आपके सेवेंथ अक्टूबर से रिलेटेड। ओके, तो अब हम लोग देखते हैं SSC pegasus career academy आपके लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों क्लासेस लेकर आती है। ओके, हम बात कर रहे हैं अभी फ़िलहाल ऑनलाइन की, तो उसमें क्या होगा, आपको फाउंडेशन बैच मिल जाएगा, इंग्लिश, रीजनिंग, जीके, मैथ्स, इन सब की रेगुलर क्लासेस मिल जाएंगी, सारा स्टडी मटेरियल मिल जाएगा, इन सारे सब्जेक्ट से रिलेटेड आपको मॉक टेस्ट मिल जाएंगे। ये मॉक टेस्ट कौन से होंगे, आपके सब्जेक्ट वाइज हो जाएगा, टॉपिक वाइज हो जाएगा, सेक्शन वाइज हो जाएगा, एक पर्टिकुलर पर्टिकुलर टॉपिक्स में जो टेस्ट होते हैं हमें ज़रूरत होती है वो सब आपको मिल जाएगा। CGL, CPO, CHSL, MTS, steno, GD, Delhi police, SSC जितने भी एग्जाम्स करवाती है उन सब के ऊपर। साथ ही साथ प्रीवियस ईयर पेपर्स भी मिल जाएंगे। Okay, previous year based mock test, यानी पिछले साल कैसा पेपर आया था उसके बेस पे आपको मॉक टेस्ट मिल जाएंगे। अगर आपको क्लास ज्वाइन करनी है आप pegasus career academy का ऐप डाउनलोड करो गूगल प्ले से, ऐप स्टोर से, वहाँ जाकर आप ये फाउंडेशन बैच का कोर्स परचेज कर सकते हो। क्लासेज आपको हाथों हाथ मिल जाएगी। कुछ आपको आपके पास सैम्पल लेक्चर्स भी होंगे इसके अंदर, सैम्पल वीडियोस होंगे, सैम्पल क्लासेज होंगे, आप वहाँ जाके चेकआउट कर सकते हैं। ओके, चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.